आप सभी दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो में। आज हम बात करेंगे FCL लिमिटेड के बारे में। कुछ तो बड़ा हो रहा है और बहुत बड़ा हो रहा है, बड़े-बड़े म्यूचुअल फंड इसको खरीद रहे हैं। पूरा विश्लेषण करेंगे, क्या है सपोर्ट लेवल, क्या है रेजिस्टेंस लेवल, कहां पर आपको खरीदना है, पूरी बात डिटेल में बताएंगे और सरल भाषा में आपको बताएंगे, ताकि कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में भी डालिए। हम तैयार है, हमारी टीम आपके क्वेश्चंस का आंसर करने के लिए। म्यूचुअल फंड इसको बाय कर रहे हैं, आइए विश्लेषण करते हैं खबर का। Nippon India, one of the largest mutual fund, पिछले दो दिनों में 6% स्टेक इसका खरीद लिया है। 6.6 मिलियन इक्विटी share खरीदे हैं Fineotex Chemicals के लिए। क्यों ना खरीदे, केमिकल और फार्मा स्टॉक एकदम लाइमलाइट में है। यहां पर आपको समझना है कि आगे आने वाला टाइम केमिकल और स्पेशलिटी केमिकल के लिए एक बहुत बड़ा ग्रोथ अपॉर्चुनिटी दिखाई देगा और इसीलिए म्यूचुअल फंड उसको भरमार करके खरीद रहे हैं। पिछले दो ट्रेडिंग डे से अगर देखें तो ये करीब करीब 29% सर्ज किया है और इसका प्राइमरी रीजन है ओपन मार्केट से इतने सारे share अगर खरीदे जाएंगे तो ये होगा। bse के डाटा के अकॉर्डिंग 30 करोड़ share रुपीस वर्थ के ब्लॉक डील हुई है, जिसमें एक्सचेंज का डाटा शो कर रहा है। Domestic mutual fund scheme Nippon ने खरीदे हैं इसके और एवरेज Price जो है पैंतालीस रुपए पच्चीस पैसे का डाटा शो कर रहा है यहां पर। इसके अलावा जो इसके प्रमोटर हैं उन्होंने 7.8 मिलियन इक्विटी शेयर्स को सेल किया है, ये भी बल्क डील है जो कि 7% के आसपास है। तो प्रमोटर की होल्डिंग कम हो रही है और म्यूचुअल फंड इसमें होल्डिंग बढ़ा रहे हैं, जो कि एक अच्छा साइन है। म्यूचुअल फंड अगर इंटरेस्ट लेते हैं कंपनी में तो बहुत बढ़िया काउंटर चलता है आगे आने वाले समय के लिए। अब अगर इसकी मार्केट कैप की दृष्टि से देखा जाए तो देखिए मार्केट कैप महज 732 करोड़ की कंपनी है। तो हमारे चैनल का एक सिंपल रूल आता है कि आपको खबर भी देंगे और साथ ही साथ में आपको विश्लेषण भी करेंगे। ये लॉन्ग टर्म के लिए बहुत अच्छा स्टॉक है, आप चाहें तो इसको इन्वेस्ट कर सकते हैं, पर क्या है राइट लेवल वो हम आपको बताएंगे। राइट लेवल पर ही निवेश कीजिएगा, गलत हाई लेवल पर मत निवेश कीजिएगा, वरना आपका पैसा फंस सकता है। Please consult your financial adviser before investing in trading. Rule five by five, अगर पेनी स्टॉक में इन्वेस्ट करें तो कम से कम 5 अलग अलग कंपनी में निवेश कीजिएगा और एक कंपनी में मैक्सिमम 2% तक का निवेश अवेलेबल है अगर वो स्मॉल कैप है। अगर मिड कैप है तो 5% तक उसमें निवेश कर सकते हैं। अब जरा इसकी सेल्स की फिगर देखी जाए तो देखिए सेल्स की दृष्टि से छोटी कंपनी है, उस हिसाब से सेल्स बढ़ रही है। इस क्वार्टर में पिछले मार्च के क्वार्टर से अच्छी सेल्स आई है। मार्च के क्वार्टर में देखेंगे 43 करोड़ की सेल्स थी, अभी 54 करोड़ की सेल्स है। प्रॉफिटेबिलिटी देखिए, सबसे ज्यादा प्रॉफिटेबल क्वार्टर रहा है सितंबर का, 11 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है इनको इस क्वार्टर में। यहीं पर अगर प्रमोटर होल्डिंग देखी जाए तो पहले प्रमोटर होल्डिंग 71% थी और पब्लिक की होल्डिंग 28% थी। अब म्यूचुअल फंड ने 6% की होल्डिंग कर ली है। ये लेटेस्ट शेयर होल्डिंग पैटर्न आपको एक्सक्लूसिव हमारे चैनल पर इंफॉर्मेशन मिल रही है। इससे आगे पब्लिक की और भी वैल्यू बढ़ेगी यहां पर स्टॉक की। अगर टेक्निकल लेवल पर बात की जाए तो देखिए कंपनी के आपको राइट लेवल क्या होंगे कैसे पता लगेगा।
Bollinger band, one of our favourite indicator, indicate कर रहा है कि बुलिंजर बैंड ऑलमोस्ट 60% पहुंच गया है। अभी हो सकता है और ऊपर जाए, पर वो नीचे आने की कोशिश करेगा और इसका जो राइट लेवल है वो करीब करीब पचपन रुपए के आसपास हो सकता है, ये संगम करें दोनों का मीन मर्ज के आसपास। तो पचपन और पचास के बीच में आपको खरीदना है। आरएसआई को देखें चौहत्तर पहुंच गया है, मत खरीदिए, पॉइजन हो चुका है अभी यहां पर। हो सकता है ऊपर जाए, जाने दीजिए, फिर नीचे आएगा पचपन के आसपास, तब खरीदिएगा दोस्तों। काम की सलाह देते हैं। कंक्लूजन की बात है, करंट लेवल पर मत खरीदिए, लॉन्ग टर्म के लिए खरीद के रखिए। एक सौ पच्चीस का टारगेट है तीन साल के लिए, पर राइट लेवल है पचपन रुपए का। कोई भी क्वेश्चन है कमेंट बॉक्स में डालिए। हम लोग निफ्टी बैंक निफ्टी के एक्टिव ट्रेड प्रोवाइड करते हैं एट थाउजेंड रुपीज पर मंथ। आप इसको स्टॉक मार्केट के लर्निंग की तरह देख सकते हैं, या फिर आप अगर वर्किंग प्रोफेशन है तो हमारी सर्विस को यूज करके एक्स्ट्रा अर्निंग की तरह से देख सकते हैं। आपका दिन मंगलमय हो। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।